जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Success Plus Academy के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। दोस्तों मैं आपको बता दूं, हम कर रहे हैं स्वतंत्रता यात्रा 13 से 15 तक जो हर घर तिरंगा अभियान है उसमें दो, जो दोस्तों तिरंगा हम लगा रहे हैं, जिस आज़ादी की फीलिंग हम ले रहे हैं, वो आज़ादी हमें किस किस सेक्रीफाइस को करने से मिली ही मिली थी, ये दोस्तों हम इस यात्रा में देख रहे हैं। इस यात्रा में दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ कि भारत कैसे गुलाम हुआ और भारत के आज़ाद होने तक भारत ने क्या खोया और क्या पाया। दोस्तों हमारी सीरीज़ का नाम है गुलामी से आज़ादी तक का सफ़र, और दोस्तों आज हम इस सीरीज़ का सातवां पार्ट टेकअप करने जा रहे हैं। इससे पहले के पार्ट में दोस्तों हमने जो पूना पैक्ट था वो देखा था, और उसके बाद में जो कांग्रेस जीत के गवर्नमेंट बनाती है, क्या क्या काम करती है, वो हमने देखा था। आज दोस्तों जो वर्ल्ड था वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के जो दहलीज है उस पर खड़ा था। अब वहाँ तक खड़े होने की नौबत क्यों आई थी, ये आपको हमारे ही जो प्लेलिस्ट है उसके वर्ल्ड हिस्ट्री के सेगमेंट में आपको मिल जाएगा, अगर आप बहुत ही विस्तार में जानना चाहते हैं। यहाँ मैं आपको सब कुछ ब्रीफ में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आज का जो अपना लेक्चर है वो होने वाला है world war two and India, role of Netaji Bose in freedom. Netaji Bose जो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हिटलर से मिल रहे हैं, तो हिटलर से मिलना उनका क्या मजबूरी थी, या फिर उनको शौक था हिटलर से मिलने का, या फिर वो चाह रहे थे कि हिटलर भारत की आज़ादी सुनिश्चित करे, क्या उनके विचार थे और कैसे गांधी जी से उनकी दूरियां बढ़ती गई धीरे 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 धीरे, ये आपको इस लेक्चर में देखने को मिलेगा। साथ ही दोस्तों लास्ट लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था, पूना पैक्ट पढ़ा था, गांधी अंबेडकर के थॉट्स पढ़े थे और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 पढ़ा था। इसके बाद जो चुनाव होते हैं वो पढ़ा था। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वो पसंद आया होगा। अगर दोस्तों आप डायरेक्ट हमारा सातवां पार्ट देख रहे हैं तो आपसे मैं आग्रह करूंगा कि इससे पहले के जो छः पार्ट रिलीज़ हुए हैं आप उनको ज़रूर देख के आइए, क्योंकि दोस्तों आप अगर उनसे बंधे रहेंगे तो आपको ये लेक्चर आसानी से समझने में मज़ा आएगा, मतलब समझने में आसानी रहेगी और आपको मज़ा भी आएगा, आपको आप दोस्तों कनेक्ट कर पाओगे डॉट्स को, जो भी डॉट्स मैं आपको देने वाला हूँ। चलिए दोस्तों शुरू कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले मैं बता दूँ हम क्या करने वाले हैं। tiranga yatra का सफ़र, जो हम तिरंगा आज लहरा रहे हैं, हम खुद प्राउड फील कर रहे हैं तिरंगे पे। इस तिरंगे को दोस्तों आज़ादी से लहराने के लिए भी हमने क्या क्या सेक्रीफाइस किया था ये हम देखने वाले हैं। इस तिरंगे को लगाने के लिए कितनी कुर्बानियां दी गई, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, चंद्रशेखर आज़ाद, गांधी जी, सुभाष चंद्र बोस, नेहरू, पटेल, दोस्तों अनगिनत नाम है, खान अब्दुल गफ्फार खान, दोस्तों जिन्ना का भी आज़ादी में बहुत बड़ा योगदान था। हालांकि आप मानो या ना मानो, जिन्ना का भी योगदान था। जिन्ना जो शुरू में मॉडरेट थे बाद में रेडिकल होते जाते हैं, उसका भी कारण मैं आपको लास्ट के लेक्चर्स में बता चुका हूँ, आगे भी बताऊंगा जब अपन पार्टीशन की बात करेंगे। खैर दोस्तों ये है tiranga yatra का सफ़र। इसमें अपन बात कर रहे हैं एक कहानी जो सुनानी बहुत ज़रूरी है और आपको सुननी भी बहुत ज़रूरी है। इसमें दोस्तों हम बात करेंगे India ने अपनी आज़ादी कैसे पाई थी, हमने क्या क्या सेक्रीफाइस किया था। ओके जी, चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों शुरुआत होगी हरिपुरा सेशन से। लास्ट में हमने देखा था कांग्रेस हर जगह जीत के आ गई थी। अब हरिपुरा सेशन में क्या होता है ऐसा कि जो बोस हैं वो गांधी जी से अलग होते जाते हैं होते जाते हैं और बाद में बोस को इस्तीफा भी देना पड़ जाता है। चलिए जानते हैं क्या हुआ था।
इस सेशन में दोस्तों अब इससे पहले क्या हो रहा था, गांधी जी ने दोस्तों हरिजन मूवमेंट स्टार्ट किया था, तो अब गांधी जी उधर लग गए थे। हरिजनों का जो उद्धार है, जो अस्पृश्यता है, जो छुआछूत है, उसको दूर करने के लिए गांधी जी लग गए थे और जो एक्टिव पॉलिटिक्स थी गांधी जी उससे कट चुके थे। अच्छा, तो अब एक्टिव पॉलिटिक्स में दोस्तों दो ही नाम गूंज रहे थे, वो था जवाहरलाल नेहरू एंड सुभाष चंद्र बोस। जो हरिपुरा सेशन होता है दोस्तों विठल नगर में, वहाँ पे जो उसका कांग्रेस का सेशन होता है 1938 में, उसके दोस्तों कांग्रेस के प्रेसिडेंट बनाए जाते हैं। और यहाँ पे आके बोस दे दे धमकी ब्रिटिश गवर्नमेंट को। उनका ये मानना था कि ये अहिंसा सत्याग्रह वगैरह कुछ भी नहीं है, ब्रिटिश गवर्नमेंट को अल्टीमेटम, अल्टीमेटम दो। किस चीज़ का? छः महीने हैं भाई तुम्हारे पास, छः महीने में अगर तुमने India खाली नहीं किया तो हम खाली करवा लेंगे। यहाँ पे दोस्तों बोस का ये मानना था। और अब इससे गांधी जी नाराज़ थे। गांधी जी का मानना था कि नहीं नहीं, ये बिल्कुल तरीका गलत है और गांधी जी की जो चरखा नीति है उसके खिलाफ में। अब गांधी जी की चरखा नीति क्या है? अब दोस्तों गांधी की चरखा नीति अगर मैं आपको बताऊं, उनका ये मानना था दोस्तों जो भारत का विकास होगा वो भारत के पारंपरिक उद्योगों से ही होगा, जबकि बोस ने दोस्तों जो इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ था उसकी तर्ज पे भारत का विकास करने का फैसला लिया। उन्होंने एक प्लानिंग कमीशन भी बना लिया था दोस्तों कि उसी की तर्ज पे अपन इंडस्ट्रियलाइजेशन जो, इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है वो India में करेंगे और उसी पे अपन India को आगे बढ़ाएंगे। अब यहाँ पे गांधी और बोस के बीच में और ज़्यादा दरार पैदा हो गई। एक तो बोस हिंसा की बात कर रहे हैं, ऊपर से जो स्वदेश है, स्वदेशी है, उसकी बात कर ही नहीं रहे, आप सीधे इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात कर रहे हैं। तो गांधी जी और बोस के बीच में दोस्तों यहाँ पे दूरियां बढ़ने लग गई थी। जो गांधी जी एक्टिव पॉलिटिक्स से दूर थे उनको 1938 में वापस एक्टिव पॉलिटिक्स में एक्टिव होना पड़ता है। अब दोस्तों बोस को 1938 में गांधी जी के कहने पे ही कांग्रेस का प्रेसिडेंट बनाया जाता है। हालांकि जो सरदार पटेल थे वो इनके खिलाफ थे, लेकिन गांधी जी इनके कामों से बहुत खुश थे और गांधी जी ने इनको जो था वो बना दिया था। अब दोस्तों उस वक्त है ना इंडियन जो पॉलिटिक्स थी उसमें दो गुट थे। एक तो थे परंपरावादी कि जो परंपरा चली आ रही है वही चलती रहनी चाहिए, लेकिन दोस्तों दूसरा था कि हाथों हाथ क्रांतिकारी चेंज, जो मतलब जिसको रेडिकल चेंज बोलते हैं वो, तो बोस जो थे वो रेडिकल चेंज में थे। अब परंपरावादी में भी कुछ लोग थे, हालांकि जो नेहरू, नेहरू जो थे वो तटस्थ थे, वो दोनों में थे। नेहरू जी यहाँ पे दिमाग से खेल रहे थे, उनको ये पता था कि अगर अपन रेडिकल हो जाते हैं मतलब उधर के भी नहीं रहेंगे इधर के भी नहीं रहेंगे। एक शेर है ना दोस्तों, ना खुदा ही मिला ना विसाल सनम, ना इधर के रहे ना उधर के हम। तो दोस्तों ये शेर जो है ये यहाँ पे उस बात को जाहिर कर रहा था कि हम इधर के भी नहीं रहेंगे ना उधर के भी रहेंगे, नहीं रहेंगे। यहाँ पे दोस्तों नेहरू जी ने तटस्थ रह के ये साबित कर दिया कि yes I deserve PM post. उन्होंने दोस्तों ये साबित कर दिया था और यहीं से गांधी जी उनसे प्रभावित होने लग गए थे। अच्छा, अब दोस्तों इसके बाद में एक और होता है, क्या होता है, त्रिपुरी सेशन। इस सेशन में क्या होता है दोस्तों, इस सेशन में अब ये 1939 का है, इसको दोस्तों कांग्रेस का ब्लैक चैप्टर कहा जाता है, काला अध्याय कहा जाता है, धब्बा कहा जाता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों यहाँ पे अब कांग्रेस से आवाज़ आने लग गई कि बोस को हटाओ यार, बोस अच्छे वो प्रेसिडेंट नहीं है, बोस अच्छे प्रेसिडेंट नहीं, इनको हटाओ। तो अब गांधी जी पहले से ही नाराज़ थे, क्योंकि गांधी जी जो थे वो बोस से अपनी जो उनका मतभेद था वो बढ़ता जा रहा था और वो मनभेद बनता जा रहा था। तो अब बोस जो थे स्टालिनवादी राजनीति थी उससे जुड़ने लग गए थे। जो दोस्तों बोस जो थे वो मुसोलिनी की विचारधारा थी, जो फासिज्म की विचारधारा थी, जो नाजिज्म की विचारधारा थी, उससे जुड़ने लगे थे। और इससे क्या हुआ, जो नरम दल था कांग्रेस का, जो मॉडरेट्स थे, उनसे वो दूर होने लगे और बोस जो है वो रेडिकल्स मानने लगे। अच्छा जी, अब दोस्तों बोस ने है ना 1938 में जो हरिपुरा सेशन हुआ था उसके बाद में एक वर्किंग कमेटी बनाई थी जिसमें जो जवाहरलाल नेहरू के अलावा काफ़ी लोग थे, लेकिन उसमें एक भी लेफ्टिस्ट नहीं था। तो उससे क्या हुआ दोस्तों, वहाँ पे जो हाई कमान था उनके लिए कुछ भी नहीं किया गया। फिर दोस्तों 1938 के बाद में जो अब आपको पता ही है वर्ल्ड वॉर सेकंड जो होता है, तो उसका 1938 से के पहले ही हालांकि जो बैकग्राउंड है वो बनने लग जाता है, क्योंकि आर्थिक मंदी आती है। आर्थिक मंदी के बाद में दोस्तों जो हिटलर होता है वो अपने आप सत्ता में आता है। 1930 की जो विश्व आर्थिक मंदी है उसकी वजह से भी अपन सेकंड वर्ल्ड वॉर मान सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की जो ट्रीटीज़ थी वो जो जर्मनी भी थोपी गई थी उसका भी अपन रीज़न मान सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें उसमें काम कर रही थी। तो उसके अलावा दोस्तों बोस जो थे वो रेडिकल होते जा रहे थे, ये अपन अभी तक समझ चुके हैं। अब बोस जो थे वो इंटरनेशनल जो भी सिचुएशन बन रही थी ना उससे अवेयर थे। अब बोस चाह रहे थे दोस्तों कि कांग्रेस को अब ऐसा प्रेसिडेंट चाहिए जो कि इंटरनल सिचुएशन से अवेयर रहे और उसके अलावा जो गर्म दल से हो, जो रेडिकल हो, जो अंग्रेज़ों के खिलाफ मतलब अंग्रेज़ों पर हावी होकर देश को आज़ाद करवा दे एक ही बार में। क्योंकि सेकंड वर्ल्ड वॉर में ब्रिटेन जो था वो अपने सबसे कमज़ोर दौर में, बोस का मानना यह था कि ब्रिटेन लड़ाई में होगा तो वो India की तरफ उसका ध्यान नहीं रहेगा, उसका ध्यान रहेगा लड़ाई जीतने में। तो अब India के पास मौका रहेगा कि इसका फ़ायदा उठा के अपन अंग्रेज़ों की जड़ें काट दें India से। ये बोस का मानना था और इसलिए वो एक रेडिकल प्रेसिडेंट चाहते थे। अब बोस यहाँ पे दोस्तों लेफ्ट विंग के होते जा रहे थे। अब बोस चाह रहे थे या तो मेरे को वापस से प्रेसिडेंट बना दो या फिर मेरे जैसा सोच रखने वाला कोई बंदा बना दो। अब 1938 तक जो थे जितने भी चुनाव थे वो गांधी जी की सलाह पे जितने भी रा, रा, इसके कांग्रेस के अध्यक्ष चुने जाते थे गांधी जी की सलाह पे चुने जाते थे। लेकिन इस बार दोस्तों गांधी जी की सत्ता को चुनौती देने वाला पहला बंदा आया था। इसने, इस बंदे ने क्या किया, इन्होंने कहा ये जो चुनाव था 1939 का वो राइट विंग और लेफ्ट विंग के बजाय उनके बीच में सीधा युद्ध हो गया दोस्तों। क्यों? क्योंकि दोस्तों जो पूरा लेफ्ट विंग था वो सीतारमैया के मतलब विरुद्ध था, मतलब जो गांधी जी थे वो सीतारमैया को उसका प्रेसिडेंट बनना चाहते थे उस वक्त का, जबकि जो लेफ्ट विंग था वो पूरा पूरा सुभाष के साथ था। ओके जी, तो अब कांग्रेस चुनाव हुए, बोस दोस्तों ये चुनाव जीत गए। अब बोस के चुनाव जीतते ही रेडिकल्स जो है वो कांग्रेस में एक्टिव हो गए। अब कांग्रेस में एक्टिव हो गए तो अब गांधी जी वापस से परेशान होने लग गए।
गांधी जी ने दोस्तों बड़ी चालाकी से इसको खुद की प्रतिष्ठा, जो अपनी निजी प्रतिष्ठा थी, उस पर मतलब उठाया जाने वाला सवाल बना दिया। दोस्तों उन्होंने ये कहा कि उन्होंने एक्सेप्ट किया कि बिल्कुल सुभाष आप जीते हो, आपने सीतारमैया को हराया है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि मैं आपकी जो विचारधारा है उससे मेल नहीं रखता हूं। इसके अलावा दोस्तों उन्होंने सीतारमैया को नाम न वापस लेने के लिए भी खुद को जिम्मेदार बताया कि मैंने सीतारमैया को वहाँ पे बनाए रखा होड़ में और ये सीतारमैया से ज़्यादा मेरी हार है। अब दोस्तों यहाँ पे बापू ने सबको कर दिया इमोशनल, इमोशनल जो डैमेज है ये बापू ने कर दिया। तो अब इसके बाद में क्या हुआ दोस्तों, बोस को मतलब 15 में से 13 लोगों ने ये कहा कि यार आप त्याग पत्र दो, तो बोस ने दोस्तों फिर वहाँ पे त्याग पत्र दे दिया। अब त्याग पत्र दे दिया तो अब उसमें क्या हुआ, बोस ने कहा कि दोस्तों अगर मैं इस देश के सबसे महान व्यक्ति का ही विश्वास हासिल नहीं कर सकता तो मैं प्रेसिडेंट बन के क्या कर लूँगा। दोस्तों आप बोस की उदारता देखिए, यहाँ पे बोस ने ऐसा कह के वहाँ पे त्यागपत्र दिया और उसके बाद में उन्होंने दोस्तों भविष्यवाणी कर दी कि छः महीने में ब्रिटेन हार जाएगा और इधर से मैं ब्रिटेन की जड़ें काट दूंगा। वाह। तो अब यहाँ पे दोस्तों बात आती है जो इनकी थॉट प्रोसेस थी गांधी जी की और बोस की, इसमें थॉट प्रोसेस में क्या क्या चीज़ें थी। दोस्तों बोस जो थे वो मुसोलिनी और हिटलर की विचारधारा से मेल खाने लगे थे और उनका मानना था कि उनके साथ में मिलकर हम ब्रिटेन को हरा देंगे, हरा देंगे तो अपन भारत को आज़ाद करवा सकते हैं। वहीं दोस्तों गांधी जी जो थे वो ब्रिटेन को सहयोग करना चाहते थे। गांधी जी का मानना था कि अगर अपन ब्रिटेन को सेकेंड वर्ल्ड वॉर में सहयोग दे देते हैं तो अपन उनको कॉन्फिडेंस में ले लेंगे ना कि यार देखो हम तुम तुम्हारे गुलाम ज़रूर हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि तुम जब हमें बुलाओगे तब हम आएंगे, हमारी कुछ मांगे हैं, आप इनको मानो, हम आपका सहयोग करेंगे, बिल्कुल करेंगे। लेकिन बोस का मानना था ना ना सहयोग करना ही क्यों है इनका, अपन अपनी आर्मी को इनके खिलाफ ही कर देते हैं ना, यहाँ पे खत्म ही हो जाएगी बात। ये बोस का मानना था। अब इसके अलावा अगर आपको और ज़्यादा डीप में मैं समझाऊँ, अब दोस्तों दोनों की उम्र में लगभग 25 से 28 साल तक का अंतर था। तो अब बोस जो थे वो 1921 से ही एक्टिव पॉलिटिक्स में आ गए थे। उन्होंने दोस्तों बहुत ज़्यादा मूवमेंट्स भी देखे थे, लगभग लगभग सारे मूवमेंट्स उन्होंने देखे थे। नेहरू उनके बहुत अच्छे मित्र भी रहे थे। अब मूवमेंट्स देखे थे तो उन्होंने दोस्तों कहीं कहीं पे गांधी जी की आलोचना भी की थी। जैसे भगत सिंह वाला जो कांड था, जब गांधी इवेंट पैक्ट साइन हुआ था, वहाँ पे गांधी जी अपनी बात नहीं मनवा पाए थे, वहीं क्योंकि वहाँ पे बोस का मानना था कि हम लोग वहाँ पे बेनिफिट में थे, हम लोग वहाँ पे जीत रहे थे, तो हमें अपनी मांगें मनवा लेनी चाहिए थी ना यार। तो अब जैसे दोस्तों अपन ने पाकिस्तान में लाहौर को कैप्चर कर लिया था जब उनके साथ युद्ध किया था, फिर वापस दे दिया, क्या मतलब था, अपन उनसे वहाँ पे नेगोशिएट करके पीओके ले लेते तो वो अच्छी बात होती। तो यहाँ पे अपन ये बोस वाली विचारधारा बात कर रहे हैं। तो वहाँ पे वही मानना था कि भगत सिंह की फांसी को गांधी जी चाहते तो रुकवा सकते थे। सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में गांधी जी थोड़े से और मुखर होकर बोलते तो हो सकता है कि भारत को बहुत जल्दी डोमिनेंट स्टेटस मिल जाता, और डोमिनेंट स्टेटस क्या, अपने को पूर्ण स्वराज्य मिल जाता। ये बोस का मानना था। हालांकि दोस्तों बोस ने गांधी जी की तारीफ भी बहुत की थी कि यार बापू तुसी ग्रेट हो यार, महिलाओं को तुम आ, तुमने आंदोलन में जोड़ दिया, तुमने जो नमक यात्रा थी, सॉल्ट मार्च था, वो कर दिया। और दोस्तों उसको जो पेरिस मार्च था किसका, नेपोलियन का, उससे कंपेयर कर दिया सॉल्ट मार्च को। आप यहाँ पे बोस जो थे वो गांधी जी से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे, महात्मा की दोस्तों उपाधि उन्होंने उन्हें दे दी थी। तो अब यहाँ पे यहाँ तक तो ठीक था, लेकिन अब 1937 तक बोस का जो रुतबा था वो शानदार हो गया था। तो अब गांधी जी ने उनकी प्रतिभा का सम्मान किया और उनको 1938 में क्या बना दिया, प्रेसिडेंट बना दिया। लेकिन प्रेसिडेंट बनाते ही बोस ने तो कह दिया कि चरखे से कौन सी आज़ादी मिलेगी, हिटलर और मुसोलिनी, स्टालिन, इनके सामने दुनिया झुकती है क्योंकि इनके पास पावर है, ये हिंसा करते हैं, अहिंसा से कोई कुछ पा नहीं सकता। तो उन्होंने यहाँ पे गांधी जी पे कटाक्ष करने चालू कर दिए। अब कटाक्ष करने चालू कर दिए तो बापू के तो ये निजी निजी प्रतिष्ठा का सवाल बन गया। तो अब इसके बाद में क्या हो सकता है, उनको इस्तीफा देना पड़ा। अब दोस्तों नाइनटीन फोर्टीज़ में जो बोस हैं वो गांधी जी के पास जाते हैं, कान में बोलते हैं, बापू आपको एक बात बताता हूँ, जो ब्रिटिशर्स हैं वो भी बहुत कमज़ोर हैं, अपने को इसका फ़ायदा उठाना चाहिए, फ़ायदा उठा के अपने को ब्रिटिशर्स की जड़ें अंदर से काटनी चालू कर देनी चाहिए। जड़ें काटनी चालू करेंगे, अभी ये लोग क्योंकि बिजी हैं अपने पे ध्यान दे ही नहीं पाएंगे, अपने को जेल में डाल ही नहीं पाएंगे, तो अपने को इसका फ़ायदा उठाना चाहिए। तो बापू बोले कि नहीं बोस बेटा ऐसा नहीं हो सकता, हम धोखा नहीं दे सकते किसी को भी। तो बापू ने ऐसा कहा, अब बोस ने ऐसा कहा। ये दोनों चीज़ें आपको मैं बता चुका हूँ। अब वहीं दोस्तों जब भारत छोड़ो आंदोलन स्टार्ट हो जाता है, जो कि अपन अगले लेक्चर में टेकअप करने वाले हैं, तो उसमें दोस्तों गांधी जी ने बोस को कहा था देशभक्तों का देशभक्त, ये उपाधि दोस्तों उन्होंने बोस को दी थी। लेकिन इनके बीच में मतभेद मतभेद भी थे, मनभेद भी थे और इनके रास्ते अलग अलग थे। ये दोनों ये डिसाइड कर चुके थे कि बापू अपने रास्ते अलग अलग हैं, लेकिन अपनी जो मंजिल है वो एक है, तो अगर कुदरत ने चाहा तो मंजिल पे एक बार फिर मुलाकात होगी। और यहाँ से दोस्तों दोनों अपना रास्ता अलग कर लेते हैं। बोस जो हैं वो अफगानिस्तान के रास्ते भेस बदल कर मॉस्को के लिए निकल जाते हैं। उसके बाद वहाँ पे मुसोलिनी से मुलाकात करते हैं, हिटलर से मुलाकात करते हैं। हिटलर से दोस्तों जब वो मुलाकात करते हैं बोस, तो वहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, ये देखिए ये हिटलर है <clears throat> सॉरी। तो दोस्तों जब हिटलर से वो मुलाकात करते हैं तो वहाँ पे हिटलर की जो बायोग्राफी आ रखी होती है काम्फ काम्फ करके, उसमें दोस्तों हिटलर के जो विचार थे India के लिए, वो उसके लिए बोस उनको साफ साफ बोलते हैं कि यार तू ये गलत कर रहा है। बोस की दोस्तों इतनी हिम्मत थी कि वो हिटलर को उस वक्त जाके समझा सकते हैं। तो हिटलर ने दोस्तों उनको आश्वासन दिया था कि यार अगले जब मेरा पब्लिश होगा ना तो उसमें मैं इसको हटा दूंगा, तू फिक्र मत कर। और हिटलर ने कहा कि हम India के साथ में India को ब्रिटिश से आज़ाद करवाएंगे। अब गांधी जी का मानना ये था कि यार अगर अपन एक पावर को दूसरी पावर से हटा हटा रहे हैं, अगर एक पावर अपने को दूसरी पावर के खिलाफ हेल्प कर रही है, तो इसकी क्या गारंटी है कि जो जीतने वाली पावर है वो India को आज़ादी करेगी, गुलाम नहीं बनाएगी वापस, इसकी गारंटी कौन ले रहा है? बोस ने कहा अपन ले रहा है। लेकिन गांधी जी को भरोसा था नहीं, क्योंकि गांधी जी मानते थे कि पावर जो है वो अंधा कर देती है आदमी को, और ये बात सही भी है, आज आप, आप देख सकते हो बहुत ही सारी जगह पे। तो अब हिटलर से मिल लिए, लेकिन दोस्तों हिटलर से मिलके बोस ज़्यादा खुश हुए नहीं थे। बोस वहाँ से निकल गए मॉस्को के लिए। ये दोस्तों जो पूरी कहानी है वो मैं अगले जो चैप्टर में azad hind fauj का जो गठन है उसमें दोस्तों ये पूरी कहानी आपको विस्तार से बताने वाला हूँ। आप बस हमारी सीरीज़ के साथ बने रहिए।
अच्छा, अब इसके बाद में और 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 क्या हुआ, बापू ने दोस्तों नेहरू को चूज़ किया। नेहरू को चूज़ करने के पीछे क्या क्या रीज़न थे मैं आपको बता चुका हूँ। नेहरू तटस्थ थे, डिप्लोमेट जिसको दोस्तों रियल मायने में कहा जाता है वो थे। अब इसका एग्जाम्पल दोस्तों उन्होंने बार बार दिया था। उसके अलावा दोस्तों जो नेहरू थे वो गांधी जी को अपना आदर्श मानते थे, इन दोनों के विचार मिलते जुलते थे। नेहरू जो थे वो स्वदेशी को अपनाना अच्छे से चाहते थे। नेहरू जो थे वो विकास जो है वो गांव के लेवल से करना चाहते थे। तो यहाँ पे गांधी नेहरू मिलते थे और गांधी जी जो थे वो अपना सक्सेसर नेहरू को मानने लग गए थे। ये बातें हुई थी क्योंकि दोस्तों उस वक्त भारत उस दहलीज पे खड़ा था कि अगर बोस चूज़ होते हैं पीएम कैंडिडेट के लिए या नेहरू, तो बोस को तो अलग कर ही दिया था कि बोस हिंसा चाह रहे थे। अब बचा एक ही कैंडिडेट था, वो था नेहरू। था नहीं दोस्तों, थे। हमारे लीडर के लिए हमारे अंदर इज्जत होनी चाहिए क्योंकि वो हमारे देश का प्रधानमंत्री था। अच्छा, अब उसके बाद दोस्तों एक लिनलिथगो नाम का कोई कीड़ा वीड़ा आया था। कीड़ा वीड़ा तो क्या ही था, लेकिन उनके नाम कीड़ों जैसे ही होते हैं यार। उससे पहले आपको जानना पड़ेगा दोस्तों, बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन कर लिया था। बोस का मानना था कि कांग्रेस से मेरे विचार मिल नहीं रहे, मैं अलग हो जाता हूँ। कांग्रेस ने भी बोस को दोस्तों तीन साल के लिए बैन कर दिया था कि तीन साल के लिए आप हमारे कांग्रेस के मेंबर नहीं रहेंगे। तो बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक बना लिया, बंगाल चले गए और बंगाल से दोस्तों अपनी जो गतिविधियाँ थी वो करने लग गए थे। अच्छा, अब उसके बाद दोस्तों कांग्रेस क्या चाह रही थी यहाँ पे, कांग्रेस का रेजिग्नेशन क्यों आया, ये दोस्तों बड़ी कहानी है, ये भी मैं आपको छोटे में समझाता हूँ। लेकिन उससे पहले लिन लिन लिथगो, हाँ दोस्तों क्या फनी नाम है, लिन लिथगो। अब इसकी घोषणा क्या थी दोस्तों, इसकी घोषणा थी दोस्तों कि जो ब्रिटेन का युद्ध है वो मतलब भेदभावपूर्ण अतिक्रमण को रोकना है, जो जर्मनी और जो इटली का मुसोलिनी कर रहा था उनको रोकना है, कि हम उनको रोकने के लिए युद्ध लड़ रहे हैं। और उसके बाद में दोस्तों बहुत ही जल्दी भारत में जो है ये 1935 का एक्ट जो है इसको हम चेंज करने के लिए विचार विमर्श करेंगे, मतलब गोलियां देनी चालू कर दी थी वापस से हमें, लॉलीपॉप पकड़ानी। और उसके बाद में दोस्तों अगर हमें ज़रूरत पड़ती है ना तो अपन India से ही एक जो परामर्श देने वाली जो कंपनी है या फिर एक ऐसी समिति है उसका गठन करेंगे, तो India से एक बंद चार पांच बंदे बैठ जाएंगे और हमें बता देंगे कि हमें क्या क्या करना है यार, और इससे ज़्यादा तुम लोग क्या ही चाहोगे, अब हमारी हेल्प कर दो। लेकिन कांग्रेस का दोस्तों यहाँ पे क्या कहना था, कांग्रेस का कहना था दोस्तों कि ठीक है हम तुम्हें समर्थन देंगे, लेकिन बोस का कहना था कि नहीं हम तो तुम्हें यहाँ से भगाएंगे। अब नेहरू जी ने क्या कहा दोस्तों, नेहरू जी ने दोस्तों इसको मतलब युद्ध का जो साम्राज्यवादी स्वरूप था, कॉलोनियल जो उसका नेचर था, उसको एक्सेप्ट किया। लेकिन दोस्तों उसके बाद में उन्होंने कहा कि नहीं, हम ब्रिटेन तुमसे खुश नहीं, हमें इसके बाद चाहिए टोटल इंडिपेंडेंस, हमें डोमिनेंट स्टेटस नहीं चाहिए। और नेहरू भी दोस्तों India के, India का ब्रिटेन के साथ लड़ने के पक्ष में नहीं थे, ये भी नेहरू की बात एक आती है। लेकिन अब कांग्रेस ने उस सेशन में क्या कहा दोस्तों कि जब तक भारत को आज़ादी देने का वादा नहीं किया जा, जा सकता, भारत युद्ध में ब्रिटेन का साथ नहीं देगा।
और जो ब्रिटेन की गवर्नमेंट है इसको सा, साफ साफ पहले बोलना चाहिए। तो अब ब्रिटेन की गवर्नमेंट ने क्या किया, पकड़ा दिया, क्या लॉलीपॉप पकड़ा दी लिनलिथगो ने, ये मैं आपको बता चुका हूँ। अब इसके बाद में कांग्रेस की प्रतिक्रिया, जो युद्ध में भारत का समर्थन नहीं, फिर उसके बाद में दोस्तों रेजिग्नेशन दे देती है कांग्रेस, कहाँ से, हर स्टेट से जो भी पहले जीते थे, अपन, अपन ने लास्ट लेक्चर में जो टेकअप किया था। अब इसके बाद दोस्तों एक आता है पाकिस्तान ऑफर। पाकिस्तान का दोस्तों मैं अगर आपको सीन बताऊं तो सबसे पहले पाकिस्तान का जिक्र एक कविता में आता है, उसमें दोस्तों पाकिस्तान सबसे पहले बनाया जाता है। अब इसमें दोस्तों तीन नेता थे, खालिक उज़मा, फजल उल हक और सिकंदर हयात खां। इन्होंने दोस्तों एक प्रस्ताव लाए। इस प्रस्ताव में क्या था, इस प्रस्ताव में था दोस्तों कि जो भी मुस्लिम बहुल प्रांत हैं जो India के नॉर्थ वेस्ट साइड में हैं, उनको अलग किया जाए और एक अलग मुस्लिम बहुल देश बनाया जाए यार। इसी को दोस्तों हम लाहौर ऑफर 1940 के रूप में भी जानते हैं। तो ये लोग पाकिस्तान का ऑफर लेके आए थे। अच्छा, और, और, और फॉरवर्ड ब्लॉक में आपको बता चुका हूँ ये हिटलर। फिर दोस्तों अब गोविंद वल्लभ भाई पंत, ये भी आपको मतलब सब कुछ मैं बता चुका हूँ। ये पूरा वर्धा सेशन, नेहरू के थॉट्स लोकतंत्र पे, ये भी आपको बता चुका हूँ। गवर्नमेंट ऑफ India एक्ट 1935, ये भी अपन बात कर चुके हैं। बोस हिटलर से मिले, जापान गए, India की जो डिमांड थी ब्रिटिशर्स हेल्प की, वो ये भी मैं आपको सब कुछ डिस्कस कर चुका हूँ। ये दोस्तों इन तस्वीरों में देखिए कैसे बोस हिटलर से मिल रहे हैं और उससे दोस्तों अपनी नाराज़गी भी जाहिर कर रहे थे। ये दोस्तों azad hind fauj का गठन है जो अपन अगले लेक्चर में टेकअप करने वाले हैं। तो अभी तक अपन ने जो लाहौर ऑफर था वो भी अपन ने देख लिया है। अब इसके बाद दोस्तों अगले लेक्चर में अपन क्या क्या टेकअप करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको बताना चाहूँगा सही कौन था। बोस सही थे, गांधी सही थे, हिटलर सही था, नेहरू सही थे या भारत सही था दोस्तों? इसका जवाब दोस्तों मैं आपके लिए रखता हूं, आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइए, क्योंकि दोस्तों जो भी विचारधाराएं थी वो मैं आपके सामने रख चुका हूं। बोस की विचारधारा रख चुका हूं, गांधी की रख चुका हूं, हिटलर की रख चुका हूं, नेहरू की रख चुका हूं और India की विचारधारा भी आपको खुद बतानी है। तो दोस्तों ये सवाल मैं आपके लिए बड़ा सा क्वेश्चन मार्क छोड़ के जा रहा हूँ, इसका उत्तर आपको खुद देना है कि कौन सही था। क्या गांधी पूरे सही थे, क्या नेहरू जी पूरे सही थे, क्या सुभाष चंद्र बोस पूरे सही थे, या फिर क्या भारत पूरा सही था उस वक्त, या फिर क्या हिटलर की विचारधारा सही थी। ये सब दोस्तों आपको खुद से, आपने जो भी अभी तक देखा है, सुना है, समझा है, उसके बिहाफ पे आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। ओके जी, अब सर अब क्या करोगे? अब दोस्तों हर घर tiranga yatra को आप बढ़ावा दीजिए। जो प्रधानमंत्री जो मोदी जी हैं उन्होंने जो आह्वान किया है, तिरंगे की डीपी अपने डीपी में लगाइए, तिरंगे की फ़ोटो ये लगाइए, क्योंकि दोस्तों आप ऐसा करके आप अपना सम्मान जो है तिरंगे के लिए जाहिर कर रहे हैं। अब कुछ लोग हालांकि इस पर बहस करेंगे कि ये ज़रूरी नहीं है, वो ज़रूरी नहीं है, बिल्कुल नहीं है, लेकिन दोस्तों प्रधानमंत्री हैं, वो संवैधानिक पद पर बैठे हैं, तो हमें उनका सम्मान करना भी उतना ही ज़रूरी है। तो खैर, अब तिरंगा दोस्तों डीपी पे लगा लेने से, फहरा लेने से कुछ भी नहीं होता। तिरंगा फहरा लेना उतना ही, जितना ही ज़रूरी है उतना ही ज़रूरी है दोस्तों तिरंगे को फोल्ड करने का जो कोड है वो समझना। तो दोस्तों उसके लिए जो भारत सरकार ने उसने एडवाइजरी जारी करी है, उसका स्टेप वन जो है उसको दोस्तों सबसे पहले आपको तिरंगे को इस आकार में रखना है और इसको कुछ इस तरह से फोल्ड करना है कि वाइट वाली पट्टी जो अशोक चक्र वाली है वो सामने रहे। और दोस्तों फिर उसके बाद में इसको वाइट बैंड को इस तरीके से करना है कि अशोक चक्र सबसे ऊपर रहे और बाकी तिरंगा सिमटा रहे, और उसको अपनी हथेली पर रख के फिर से आपको संजो के रख देना है। ये दोस्तों एक कोड है जिसका आपको आदर करना है, इस कोड को फॉलो करना है, क्योंकि हर घर तिरंगा अभियान पे तिरंगा फहराना जितना ज़रूरी है उतना ही ज़रूरी है तिरंगे को सम्मानपूर्वक उतारना, क्योंकि दोस्तों वो हमारी गरिमा का प्रतीक है, हमारे जो फीलिंग्स है, क्योंकि उसका भी एक कोड है, उसकी भी एक गरिमा है, आपको उसको बनाए रखना है। दोस्तों बाकी अगली क्लास में टेकअप करेंगे। अगली क्लास में हम क्या टेकअप करने वाले हैं, अगस्त ऑफर, azad hind fauj और क्विट India मूवमेंट। दोस्तों यहाँ तक हम पार्ट एट में कवर करेंगे। दोस्तों उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको इस सीरीज़ से बने रहने में मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है दोस्तों। तो मैं चाहूँगा कि आप जो ये हमारी सीरीज़ है लोगों तक पहुंचाएं। और इसके अलावा अगर आप किसी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारा जो ऑफिशियल ऐप है Success Plus Academy, ये प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, आप इसको वहाँ से डाउनलोड कीजिए। आपको इस सीरीज़ की भी सारी प्रेजेंटेशन आपको वहाँ पे फ्री में अवेलेबल करवाई जा रही है। उसके अलावा दोस्तों हमारे हिस्ट्री का जो कोर्स है वो लॉन्च हो चुका है, जिसमें वर्ल्ड हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री कोर्स आप वहाँ से परचेज भी कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों बायो का, पॉलिटी का, पॉलिटी में एन सी ई आर टी और यू पी एस सी ओरिएंटेड जो भी कोर्स है वो आपको बहुत जल्दी उस एप्लीकेशन में देखने को मिल जाएंगे इसी मंथ में। साथ ही दोस्तों अब आपको ये वीडियो पसंद आया है, मैं उम्मीद करता हूँ पसंद आया दोस्तों लाइक कीजिए, कमेंट करके दोस्तों उन सवालों का जवाब दीजिए कि कौन सही था, बोस सही थे, गांधी सही थे, नेहरू सही थे, हिटलर सही था, या फिर ब्रिटिश सही थे, या फिर India सही था। आप बताइए अपने विचार। और दोस्तों आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही है तो मैं आपसे निवेदन करूंगा कि आप इसको शेयर कीजिए। शेयर करने से दोस्तों ये होगा कि जो लोग tiranga yatra में सक्रिय भागीदारी निभा रहे हैं उनको एक और नई चीज़ जानने को मिलेगी, और वो है हमारी स्वतंत्रता यात्रा। स्वतंत्रता यात्रा जानने के बाद दोस्तों उनका जो सम्मान है तिरंगा के प्रति, tiranga yatra के प्रति, वो और भी बढ़ जाएगा। साथ ही दोस्तों जो हमारा यूट्यूब चैनल है ऑफिशियल Success Plus Academy, इसको अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पा सकें। दोस्तों इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।